प्रताप्राव जी का जन्म सातारा के भोसर गाव में 1615 सिसन में हुआ था उनका असली नाम पुर्तु जी गुजर था उन्होंने मिर्जा राजा जैसिंग की सेना के विरुद्ध छत्रपति शिवाजी महाराज की ओर से लड़ते हुए बड़ी बहादुरी दिखाई थी उनके इस प्रताप को देखकर महाराज ने उनने प्रताप्राव की उपादी दी थी प्रताप्राव गुजर इनके गाव में मुगलों का अत्याचार बढ़ता जा रहा था प्रताप्राव को ये सहन नहीं हो पा रहा था आखिर में उन्होंने मुगलों के विरद्ध अपने गाव से हे लड़ाय आरंब की वो अपने गाव के स्त्रियों की आबरूप और प्राण के लिए लड़ने लगे एक बार एक ही समय में दो महराटा शेरों ने मुगलों के खजाने पर आक्रमन किया एक थे स्वयम चत्रपती शिवाजी महराज और दूसरे प्रताप्राव गुजर महराज ने प्रताप्राव जी को स्वाराजी के लड़ाए में शामिल होने को कहा प्रताप्राव ने हस्ते हस्ते महराज की ये बात स्विकार कर ली प्रताप्राव स्वाराजी के तीसरे सर सेना पती थे राज्य अभिशेख के लिए सिर्फ छे महने बाकी रह गए थी प्रताप्राव गुजर जी ने अपने हाथ में लिया। 15,000 की सेना लेकर महराज को पढ़ाम कर प्रताप्राव जी निकल पड़े। दो दिन पहले ही प्रताप्राव उम्रानी गाउ के पास पहुच गए। गर्मी का काल चल रहा था। बलोल खान ने अपने बारा हजारी फौज को जलाशाय के पास ही अपनी च्छावनी लगाने को कहा। प्रताप्राव को पता था बलोल खान की सेना पानी पीने के लिए जलाशाय के पास आएगी। जैसे ही बलोल खान की फौज पानी पीने के लिए जलाशय के निकट आई डवी प्रता प्राव की सेना ने बलोल खान की सेना पर धावा बोल दिया वो अपनी सेना के साथ मुगल सेना को चरा चर काटने लगे सुबह शुरू हुई लड़ाई शाम तक चली बलोल खान की फौज भूकी प्यासी तिल मिलाती खत्म होती जा रही थी बलोल खान प्रता प्राव की शेरण में आया और गिड़ गिड़ आने लगा उसने कहा फिर से स्वराजी के रास्ते में नहीं आऊंगा प्रता प्राव जी को दया आ गई उन्होंने बलोल खान को छोड़ दिया जब ये संदेश चत्रपति शिवा जी महराज को पता चला तब महराज प्रता प्राव जी पर बहुत प्रोदित हुए हाथ आये दुश्मन को जाने दिया महराज ने प्रोदित होकर संदेश भिजवाया साफ की दुम पर पर रख कर छोड़ दिया ये साफ फिर से और पूच की महाराज ने एक पत्र लिखा और कहा जब तक बलोल खान का खात्मा नहीं करते तब तक मुझे अपना मूह नहीं दिखाना ये संदेश पढ़कर प्रताप्राव बहुत हताश हो गए उन्हें मन नहीं मन लग रहा था अगर महाराज को मुही नहीं दिखाना तो जी नहीं किसलिए उनका मन बहुत विचलित था एक बार प्रताप्राव जी अपने छे सरदारों के साथ शिकार पर निकले थी उन्हें गुप्तचर के माध्यम से पता चला आगे के परवत के पास बलोल खान न रियंतर नहीं रख पाए हैं सेना को आने का आदेश दिया लेकिन सेना के आने तक रुक नहीं पाए अपने च्छे सरदारों को बलोल खान की पंद्रह हजार की फौश पर तूड़ पढ़ने का आदेश दिया आदेश मिलते ही एक सरदार की पैरविट डगमगाय नहीं ये जानते हुए भी हम मृत्ति को गले लगाने जा रहे हैं। ये साथ वीर लड़ते लड़ते वीर गति को प्राप्त हो गए। मराठाव ने एक नया इतिहास घड़ दिया था। ये संदेश जब महाराज को मिला तो वह बहुत दुखी हुए। इस प्रसंग पर एक मराठी कविता भी है। वेडात मराठे वीर दवड़ ले साथ। ये लड़ाई सन 1673 15 एप्रिल को लड़ी गई थी। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में और क्योगधा के परक्रम का इतिहास लिए।